Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो देखिए GK test series part 26 है और इसमें भी आपको मिलेंगे जीके और जीएस के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा हो या साथ ही उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन के अंतर्गत ग्रुप सी का एग्जाम हो, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है। और इसके साथ साथ देखिए दोस्तों, आज मैंने आपको एक वीडियो दिया था जिसमें बताया था कि एक दिसंबर को आपका एग्जाम होना है हाईकोर्ट क्लर्क और स्टेनो का। डेट फिक्स हो चुकी है आयोग की तरफ से, तो आप बहुत कम समय बचा आपके पास और मेहनत ज़्यादा करने की आवश्यकता है। और आई होप एंड मैं आपको यहाँ पे गारंटी दे सकता हूँ कि ये टेस्ट सीरीज आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगी आगामी परीक्षा में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए हुए। पहला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर तिरुपति का मंदिर निम्नलिखित पहाड़ियों में से किस में स्थित है? तो यहाँ पे आपने तिरुपति, देखिए बहुत ही फेमस टेम्पल है तिरुपति का, और लोकेशन ही बतानी है कि किस पहाड़ी पर बना है, किन पहाड़ियों पे बना हुआ है ये। ठीक है, तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी, मल्ल मल्ला पहाड़ियों में। ठीक है, तो मल्ल मल्ला पहाड़ियों में स्थित है भगवान वेंकटेश्वर तिरुपति का मंदिर, बहुत फेमस है दक्षिण भारत में। अब मेरे को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि कौन से स्टेट में लोकेटेड है। कभी-कभी स्टेट भी पूछ लेता है जो फेमस टेम्पल होते हैं। अगला देखिए, वैश्विक गांव की संकल्पना का विकास किस पर आधारित है? तो यहाँ पे बात हो रही है वैश्विक गांव की, ठीक है, ग्लोबल विलेज। सिंपली बोलो तो development of the concept of global village is based on, किस पे बेस्ड ऑन है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी, परिवहन एवं संचार का विकास। तो दोस्तों देखिए, अगर परिवहन और संचार का विकास होगा या परिवहन और संचार के उपयोग के माध्यम से ही हम वैश्विक गांव का सपना या शब्द पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला देखिए, निम्नलिखित देशों में से किस में प्रति गाय दुग्ध का औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक है? देखिए दोस्तों, ऐसे टाइप के जब क्वेश्चन आते हैं ना, बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है माइंड में, जल्दीबाजी में हम ऐसे क्वेश्चन गलत कर देते हैं। यहाँ पे ये नहीं पूछा जा रहा कि विश्व का सबसे ज़्यादा दुग्ध उत्पादक देश कौन सा है, वो तो हमें पता ही है, हमारा प्यारा हिंदुस्तान है सबसे टॉप में। ठीक है, बीच में अमेरिका ने पीछे किया था 2018 में, लेकिन फिर से 2019 के जो आंकड़े हैं इसमें फिर से भारत पहले स्थान पे आ गया दुग्ध उत्पादन में, ध्यान रखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक देश कौन है, तो भारत है। और यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि प्रति गाय, कहने का मतलब किस देश में प्रति गाय दुग्ध उत्पादन सर्वाधिक होता है। ठीक है, तो ये देश है दोस्तों ऑप्शन ए नीदरलैंड। ठीक है, तो इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा क्वेश्चन को समझना सीखिए। देखिए, भारत विश्व स्तर पर दुग्ध उत्पादन में सबसे ऊपर है, लेकिन प्रति गाय दूध उत्पादन में भारत में थोड़ा कमी आई है। अगला क्वेश्चन है, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा निम्न निम्नलिखित प्रमुख फलों में से किसकी किस्में हैं? तो यहाँ पे आपने फलों की कुछ किस्में दी गई हैं, सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा, ये किस फल की किस्में हैं?
ठीक है, and the right answer is option D. तो ये अंगूर की किस्म है दोस्तों, ठीक है, अंगूर ध्यान रखेंगे। सुल्ताना सफ़ेद हो गई, जो कि एक बीजहीन अंगूर की विविधता है, यानी कि उसमें बीज नहीं होता बीज में, ठीक है। और अन्य जो दिए यहाँ पे गुलाबी और काली चंपा, ये भी अंगूर की ही किस्में हैं या प्रजातियां हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित राज्यों में से कौन इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो यहाँ पे बताना है दिए गए विकल्पों में से कौन सा भारतीय राज्य है जो सबसे ज़्यादा इलायची और काली मिर्च का उत्पादन करता है। तो थोड़ा देखिए मैं समझ क्वेश्चनों को समझिए इसलिए बोलता हूँ, देखिए रिलेट कर सकते हैं यहाँ पे। आपको पता है भारत में मसालों का बागान नाम से फेमस स्टेट कौन सा है? तो मसालों का बगीचा कहा जाता है केरला को, ठीक है। तो केरल में सर्वाधिक मसाले होते हैं, तो इसका मतलब यह कि इलायची और जो काली मिर्च है इनको भी मसालों की श्रेणी में रखा जाता है। तो वैसे ही कनेक्ट कर लेंगे, आंसर इसका ऑप्शन बी केरल। नेक्स्ट देखिए, निम्न देशों में से कौन सा विश्व में आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है? तो आयोडीन देखिए बहुत महत्वपूर्ण है हमारे शरीर के लिए। आयोडीन अगर हम प्रॉपर नहीं लेंगे अपनी डाइट में तो कौन सा रोग हो जाता है? घेंगा नामक रोग हो जाता है, ठीक है, घेंगा या गलगंड। तो आयोडीन सबसे ज़्यादा उत्पादित करता है ये देश है चिली, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है चिली, साउथ अमेरिकन कंट्री है, ठीक है, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंग अनुपात न्यूनतम है? तो यहाँ पे 2011 की जनगणना के अनुसार बताना है आपने, ठीक है, कौन सा ऐसा राज्य है भारत का जहाँ पे ग्रामीण क्षेत्रों में भी और शहरी क्षेत्रों में भी जो शिशु लिंग अनुपात होता है वो बिल्कुल ही न्यूनतम है। और यहाँ पे no doubt right answer is option C Haryana, ठीक है। तो देखिए हरियाणा का जो लिंगानुपात है देश में वो सबसे कम है लिंगानुपात, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बेटे की चाह जो भारत में रूढ़िवादी प्रथा है, साथ ही जो भ्रूण हत्या जैसी घटनाएं होती हैं, तो इस वजह से काफ़ी पिछड़ गया हरियाणा राज्य जिसका लिंगानुपात कम है। तो यहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते थे हम, ठीक है, तो इसलिए इसका जो शिशु लिंग अनुपात है वो भी न्यूनतम है। नेक्स्ट देखिए, 2011 की जनगणना जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसकी ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? तो यहाँ पे आपने बताना है ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक किस राज्य में है 2011 की सेंसस के according. And the right answer is option D, ठीक है। तो ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में देखिए सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए उत्तर प्रदेश की मैं बात करूँ तो 2011 की जनगणना के अनुसार अभी भी टोटल आबादी में से 77% जो लोग हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं। तो कहने का मतलब एक बहुत बड़ा हिस्सा आबादी का ग्रामीण क्षेत्रों में ही रहता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर स्थित है? तो किस राज्य में सड़कों की लंबाई सर्वाधिक है? ठीक है, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन में।
ठीक है, तो देखिए जो सड़कों का सबसे बड़ा जाल है, क्वेश्चन रिफ्लेक्ट होकर भी आ जाता है कभी कभी, अलग टाइप से पूछ लिया जाएगा। कोई भारत में सबसे ज़्यादा सड़कों के जाल वाला राज्य कौन सा है, तो यह है महाराष्ट्र, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। ठीक है, तो महाराष्ट्र में देखिए दो लाख सड़सठ हज़ार चार सौ बावन किलोमीटर का पूरा सड़क नेटवर्क है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ग्रीन पीस इंटरनेशनल, ठीक है, हेडक्वार्टर बताना है आपने इसका, कहाँ पे लोकेटेड है। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए एम्स्टर्डम में। ठीक है, एम्स्टर्डम जो कि सिटी है कहाँ की, नीदरलैंड की। ठीक है, नीदरलैंड की कैपिटल भी है ये एम्स्टर्डम। तो देखिए नीदरलैंड में स्थित है ग्रीन पीस, जो कि एक गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है। ठीक है, पर्यावरण का एक गैर सरकारी संगठन है, ध्यान रखेंगे। और इसके उनचालीस से अधिक देशों में कार्यालय हैं और नीदरलैंड की जो कैपिटल है एम्स्टर्डम, तो यहाँ पे लोकेटेड है। और इसकी स्थापना भी अगर पूछी जा सकती है तो स्थापना वर्ष भी याद रखिए, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी वन में। अगला देखिए, भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी इंडेक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो एबीसी इंडेक्स बताना है आपने, किससे रिलेट करता है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। ठीक है, तो एबीसी इंडेक्स रिलेट करता है दोस्तों, राइट आंसर है ऑप्शन सी हेल्थ। ठीक है, तो हेल्थ से रिलेट करता है ये। मैं बात करूँ एबीसी की तो सूचकांक बाल कल्याण बोला जाता है इसको। तो शिशुओं और बच्चों की उपलब्धियों के चार बुनियादी पहलुओं पर ये काम करता है। पहला है उत्तरजीविता, टीकाकरण, पोषण और स्कूली शिक्षकों को मापा जाता है इस इंडेक्स के द्वारा। ठीक है, महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे एबीसी इंडेक्स स्वास्थ्य, यहाँ पे जो है देखिए स्वास्थ्य रखा गया ऑप्शन में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग यूएनडीईएसए बोलते हैं इसको, के अनुसार विश्व का कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत शहरी क्षेत्रों में निवास करता है? ठीक है, तो यहाँ पे जो सामाजिक मामलों का विभाग है यूएनओ का, इसके अकॉर्डिंग आपने ये बताना है कि जो वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन है, वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन में से कितने परसेंट पॉपुलेशन सिटी में निवास करती है। ठीक है, अर्बन पॉपुलेशन है यानी कि ये बताना है अर्बन एरिया में कितनी परसेंट पॉपुलेशन रहती है टोटल पॉपुलेशन में से। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी 55%। ठीक है, तो टोटल 55% जनसंख्या विश्व की शहरों में निवास करती है। और यहाँ पे देखिए जो यूएन यूनाइटेड नेशंस डीईएसए लिखा है, इसका भी फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। यूएन तो आपका समझ ही गए होंगे, यूनाइटेड नेशंस, डीईएसए का यहाँ पे फुल फॉर्म हो गया department of economic and social affairs.
नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश एबेस्टस उत्पादन में पहले स्थान पर है? तो एबेस्टस उत्पादन में कौन सा देश फर्स्ट प्लेस में है? एबेस्टस को जानते हैं ना क्या बोलते हैं हिंदी में? हिंदी में एबेस्टस को बोला जाता है अभ्रक। अब आपको आंसर आ गया होगा काफ़ी लोगों को। तो अभ्रक उत्पादन में पहला स्थान है भारत का, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, a brief of history of time नामक पुस्तक किसने लिखी है? महत्वपूर्ण पुस्तक है और महत्वपूर्ण जो एक साइंटिस्ट रहे हैं उनकी पुस्तक है, तो important exam point of view से। तो a brief of history of time ये पुस्तक लिखी थी स्टीफन हॉकिंग ने, ठीक है। स्टीफन हॉकिंग को तो आप जानते हैं ना। तो इस पुस्तक की मैं बात करूँ, a brief history of time from big bang to black holes, तो एक बहुत ही लोकप्रिय विज्ञान की पुस्तक है जो कि ब्रिटिश भौतिक शास्त्री स्टीफन हॉकिंस द्वारा ब्रह्मांड विज्ञान पर लिखी गई है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित ग्रहों में से कौन जीवन के अस्तित्व के लिए उपयुक्त हो सकता है? ठीक है, तो बहुत सी स्पेस एजेंसी हैं जिन्होंने रिसर्च के आधार पे बताया है कि कुछ ऐसे प्लेनेट हैं जहां पर जीवन संभव हो सकता है, क्योंकि वहां पे कुछ तरल पदार्थों की बर्फ आदि की विद्यमानता पाई गई है। तो दिए गए विकल्पों में से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मंगल। ठीक है, मार्स पर जीवन का अस्तित्व हो सकता है। अगला देखिए, आइंस्टीन को निम्न में से उनके किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है भी, नोबेल प्राइज क्यों दिया गया था अल्बर्ट आइंस्टीन को? तो काफ़ी लोगों ने पढ़ा होगा, इनका एक सिद्धांत आया था, ठीक है, जिसको हम जानते हैं प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो गया, थ्योरी ऑफ फोटो इलेक्ट्रिसिटी। तो इसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज। अगला देखिए, भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका को शामिल किया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, जनहित याचिका पीआईएल की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो पीआईएल जब सबसे पहले दर्ज की गई थी उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Chief justice of India. And the right answer is option C, PN Bhagwati थे उस समय। ठीक है, देखिए भारत में जो पहला जनहित याचिका दायर की गई थी ये वर्ष था 1979, तो उन्नीस सौ उन्यासी में दर्ज की गई थी पहली जनहित याचिका। और उस समय जो तत्कालीन सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे वो थे पीएन भगवती। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार पूर्व परीक्षा में आपने इस क्वेश्चन को देखा होगा। अगला देखिए, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक के लेखक कौन है? अच्छा क्वेश्चन है भी। तो द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी संजय बारू की पुस्तक है दी एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, और बेस्ड है किस पे? मनमोहन सिंह जी पे, ठीक है, मनमोहन मनमोहन सिंह जी, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे काफ़ी लोग समझ नहीं पाते, जैसे ये क्वेश्चन आते हैं ना इस टाइप के दी एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, यानी कि पुस्तकों के राइटर पूछ लिए जाते हैं, या कहीं पर किसी संगठन का स्थापना वर्ष पूछ लिया जाता है, कहीं पर महत्वपूर्ण डेज पूछ लिए जाते हैं। यही वो स्टैटिक जीके के पोर्शन है जो कि आपका हाईकोर्ट क्लर्क की मैं बात करूँ, वहाँ पे एक पैटर्न दिया था यूके ट्रिपल एस ने, जिसमें सत्तर अंकों का उत्तराखंड और शेष पूछा जाएगा ऐसा बोला गया है, ठीक है। तो इस शेष में जो शेष जीके आएगी उत्तराखंड या शेष जीके आएगी सत्तर नंबर की, इस शेष जीके में ऐसे ही क्वेश्चन होंगे स्टैटिक जीके के, ठीक है। संगठनों से संबंधित, भारत में जो सबसे लंबा ऊंचा या नदियों से संबंधित ऐसे क्वेश्चन बन के आ जाएंगे, ठीक है, जो कि नियत क्वेश्चन होते हैं, स्टैटिक होते हैं। अगला देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ इंडियन एसोसिएशन का विलय किस वर्ष हुआ था? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए इंडियन एसोसिएशन काफ़ी पहले बन चुका था इंडियन नेशनल कांग्रेस से, लेकिन अंततः जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी 1885 में, उसके बाद विलय हो गया इंडियन एसोसिएशन का इसमें, और ये वर्ष था 1886। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है 1886। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, भारत में पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब तैयार की गई थी? तो किस वर्ष भारत में पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या नीति तैयार की गई थी? अच्छा क्वेश्चन है। And the right answer is option A, April 1976 में, ठीक है, अप्रैल 1976 में पहली बार राष्ट्रीय जनसंख्या नीति तैयार की गई थी। तो दोस्तों ये था Gk Test पार्ट 26, बहुत ही महत्वपूर्ण ये Gk Test सीरीज है दोस्तों, बिल्कुल स्किप ना करें क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं यहाँ पे। स्टैटिक जीके के क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे, डायनेमिक जीके के क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे, और कुछ वीडियोज़ में आपको करंट नेशनल इंटरनेशनल के भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। और इसके साथ साथ यूके Gk Test को भी फॉलो करें, साथ ही हिंदी टेस्ट और उत्तराखंड जो अभी आपका हाईकोर्ट क्लर्क या उत्तराखंड समूह गौ आबकारी सिपाही प्रवर्तन सिपाही वनरक्षक के लिए जो मैंने एक समूह गौ मॉडल पेपर सीरीज शुरू किया है उसको भी फॉलो करें। आपको मैं जल्दी मिलता हूँ, अच्छे से अपना रिवीजन करें, अच्छे से स्टडी करें। Thank you for watching guys, please do like and share. जय हिंद, जय उत्तराखंड।